Hello friends, welcome to my channel pointourclasses. So friend, जैसा कि आपको पता है कि क्लास नाइन्थ का एसएसटी का सेकंड चैप्टर चल रहा था, भारत के भौतिक प्रदेश। तो हमने भारत के भौतिक प्रदेशों में देखा था कि भारत के जो भौतिक प्रदेश हैं उन्हें छः भागों में, जिसमें हमने पढ़ लिया है उत्तर पर्वतीय प्रदेश, जिसमें हिमालय पर्वत आता है। इसके बाद सेकंड था उत्तर भारत का विशाल मैदान, जो कि सिंधु नदी, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी से बना था। और आज उसके बाद हमने प्रायद्वीपीय पठार है जो उसका हाफ पार्ट कर लिया था, हाफ रह गया था, तो अब हम वहीं से शुरू करने वाले हैं। तो इसमें देखते हैं कि जो प्रायद्वीपीय पठार है उसके बाद वहाँ पर क्या आते हैं, घाट। तो जो प्रायद्वीपीय पठार के पूरब और पश्चिम की तरफ जो तटीय क्षेत्र है उसे क्या कहते हैं, घाट। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो पश्चिमी घाट है वो पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचे होते हैं। पूर्वी घाट है जो उनकी 600 मीटर की औसत ऊंचाई की, यानी कि जो पूर्वी घाट है उसकी औसत ऊंचाई कितनी होती है, 600 मीटर। जब पश्चिमी घाट की ऊंचाई है वो कितनी होती है, 900 से 1600 मीटर के बीच में होती है। और जो पूर्वी घाट है वहाँ पर काफ़ी सारी जो नदियाँ हैं वो बहती हैं, जैसे कि महानदी होगी, कृष्णा, कावेरी नदियाँ। और इसका जो घाट है ये कहाँ से कहाँ तक है, तो ये महानदी घाटी यहाँ से शुरू होता है एंड दक्षिण में नीलगिरी तक इसका विस्तार है। बट ये जो पूर्वी घाट है वो सतत नहीं है, यानी कि लगातार नहीं है, बल्कि अनियमित रूप से है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी नदियाँ हैं जो क्या करती है कि ये जो घाट वाला क्षेत्र है, तट का क्षेत्र है, उसे काटती जाती हैं। पश्चिमी घाट में पर्वतीय होती है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि पर्वतीय वर्षा है जो वो कहाँ पर होती है, तो ये पश्चिमी घाट में होती है। यह वर्षा घाट के पश्चिमी ढाल पर आर्द्र हवा के टकराकर, यानी कि जो हवाएं चलती हैं, जो हिंद महासागर से हवाएं चलती हैं, तो वो जब एंटर करती हैं पश्चिमी घाट में, तो वहाँ पर क्या है कि पर्वत है, जिसके कारण हवाएं हैं जो उन पर्वतों से टकराती हैं एंड उसके बाद जो हवाएं हैं वो ऊपर उठने लग जाती हैं और ऊपर उठने से वहाँ पर ठंडी होने के बाद वहीं पर वर्षा कर देती हैं। पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की तरफ बढ़ती जाती है। इस भाग में जो ऊंचे शिखर हैं वो कौन सी है, अनाईमुड़ी। तो कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो वो कौन सी आ जाएगी, अनाईमुड़ी। एंड सेकंड चोटी कौन सी है, तो वो डोडा बेटा है। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा, ये तो है पश्चिमी घाट पर वैसे, सॉरी, उसके बाद क्या है पूर्वी घाट। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है, महेंद्रगिरी। जबकि जो पश्चिमी घाट है उसका सबसे ऊंचा शिखर है तो कुद्रेमुख। तो पूर्वी घाट के दक्षिण पश्चिम में शेवराय और जावेड़ी की पहाड़ियाँ भी हैं। इसके बाद आगे लिखा हुआ है कि जो उडंगमलंगम, यानी कि जिसे क्या कहते हैं ऊटी, ऊटी है जो वो क्या है, एक स्वास्थ्यवर्धक क्षेत्र है। कोडाईकनाल जैसे प्रसिद्ध पहाड़ी नगरों की स्थिति यहाँ पर है। इसके बाद आता है प्रायद्वीपीय पठार की क्या विशेषता है कि यहाँ पर काली मिट्टी मिलती है, जिसे क्या कहते हैं, दक्कन ट्रैप।
इसकी जो उत्पत्ति है वो ज्वालामुखी से हुई है, इसलिए यहाँ पर जो शैलें हैं वो कौन सी हैं? अगण्य शैलें। वास्तव में इन शैलों का जो समय के साथ अपरदन होने लग जाता है, जिनसे काली मृदा का निर्माण हुआ है। अरावली की पहाड़ियाँ हैं जो वो प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिम और उत्तर पश्चिमी किनारे पर स्थित हैं। ये बहुत ही अधिक अपरदित और खंडित पहाड़ियाँ हैं। और जो अरावली की पहाड़ियाँ हैं उसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो इसका गुजरात से लेकर दिल्ली तक है, ठीक है। और इसका जो विस्तार है वो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ है। और अगर आज राजस्थान में इसका विस्तार कहाँ पर है तो इसका जो विस्तार है वो सिरोही से लेकर झुंझुनू तक है। इसके बाद आता है भारतीय मरुस्थल। तो अरावली पहाड़ी के जो पश्चिमी का क्षेत्र है वहाँ पर क्या है? थार का मरुस्थल है, यानी कि यहाँ पर क्या है? बालू के टिब्बे से ढका हुआ ये क्षेत्र है। और यहाँ पर जो वर्षा है वो एक सौ मिमी से भी क्या है? कम होती है। यह शुष्क जलवायु वाला जो वनस्पति है वो भी बहुत ज़्यादा कम होती है। वर्षा ऋतु में ही क्या है? सरिताएं दिखने को मिलती हैं। एंड इसके बाद ये जो नदियां या सरिताएं हैं ये बालू में ही विलीन होने लग जाती हैं। केवल लूनी नदी ही इस क्षेत्र की सबसे बड़ी नदी है। क्वेश्चन ये आ जाए कि भारत यानी कि जो थार का मरुस्थल है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो नदी है वो कौन सी है? तो वो सिर्फ एक ही नदी है जिसका नाम है लूनी नदी। बरखान क्या होते हैं? तो बरखान किसे कहते हैं? जो बालू का स्तूप होते हैं। तो बालू का स्तूप भी काफ़ी प्रकार के होते हैं, बट जो अर्धचंद्राकार यानी कि हाफ मून की जो आकृति में होते हैं उसे क्या कहते हैं? बरखान लिखा हुआ है यहाँ पर, वैसे बरखान होता है, ठीक है। इसका विस्तार यानी कि इसका जो विस्तार है वो ज़्यादा अधिक है, लेकिन लंबे लंबवत टीले हैं जो वो भारत और पाकिस्तान के समीप प्रमुखता में पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पेज पर देखते हैं। इसके बाद आता है तटीय मैदान। तो प्रायद्वीपीय पठार के किनारे हैं जो वह संकीर्ण तटीय पट्टियों हैं और ये पश्चिम में अरब सागर से लेकर पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक, पश्चिमी तट, पश्चिमी घाट और अरब सागर के बीच में एक संकीर्ण क्या है मैदान। तो हमने पश्चिमी घाट के बारे में पढ़ा था एंड जो अरब सागर है उसके बीच का जो क्षेत्र है उसे क्या कहते हैं? पश्चिमी तट। इस मैदान के तीन भाग हैं और तट के उत्तरी भाग को क्या कहते हैं? कोंकण। तो ये जो भाग है इसको क्या है? तीन भागों में बांटा गया है। वो कौन है? तो कोंकण, कन्नड़ एंड मालाबार तट। तो मुंबई से लेकर यानी अगर आप इसे बांट दोगे तो मुंबई से लेकर गोवा का जो बीच का क्षेत्र है वहाँ के जो क्षेत्र है उसको क्या कहते हैं? कोंकण तट। एंड इसके बाद गोवा से लेकर कर्नाटक का जो क्षेत्र है उसे क्या कहेंगे? कन्नड़ तट। और जो कर्नाटक के बाद जो एंडिंग एरिया है यानी कि जो केरल का तटीय क्षेत्र है उसे क्या कहते हैं? तो उसे मालाबार तट कहा जाता है। इसके बाद लिखा हुआ है कि जो बंगाल की खाड़ी के साथ विस्तृत जो मैदान चौड़ा व समतल है और ये जो पूर्वी तट है यानी कि जो उससे भी क्या है भा, दो भागों में बांटा गया है। और वो कौन से हैं? तो उत्तरी भाग को क्या कहते हैं? उत्तरी सरकार। और जो दक्षिणी भाग है उसे क्या कहते हैं? कोरोमंडल तट। इसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारी नदियाँ बहती है जैसे कि महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। और ये जो नदियाँ हैं ये क्या करती हैं? इन पर विशाल डेल्टाओं का निर्माण करती हैं। इसके बाद लिखा हुआ है, आगे देखते हैं द्वीप समूह। तो द्वीप समूह क्या होता है? सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो द्वीप है वो क्या होते हैं। तो ऐसा भूभाग जो कि चारों ओर से जल से घिरा हुआ हो उसे क्या कहते हैं? द्वीप समूह। तो भारत है जो उसके पश्चिम में क्या है? अरब सागर और पूर्व में है बंगाल की खाड़ी। तो जो पश्चिम में द्वीप समूह है उसे क्या कहते हैं? लक्षद्वीप। और जो पूर्व में जो बंगाल की खाड़ी है वहाँ पर जो समूह है उसे क्या कहते हैं? अंडमान व निकोबार द्वीप समूह। तो केरल के मालाबार तट के पास स्थित लक्षद्वीप की स्थिति आपने मैप में देखी होगी। और ये जो लक्षद्वीप है ये क्या है? छोटे प्रवाल द्वीपों से बना हुआ है। और यहाँ पर क्या है? मिनिकाय और अमीन द्वीप के नाम से भी इसे जाना जाता है। उन्नीस में इसका नाम है जो वो लक्षद्वीप रखा गया था और यह 32 वर्ग किलोमीटर के छोटे से क्षेत्र में फैला हुआ है। तो जो लक्षद्वीप समूह है वो कितने किलोमीटर एरिया में है? तो ये 32 किलोमीटर में फैला हुआ है। कवरत्ती द्वीप लक्षद्वीप की प्रशासनिक मुख्यालय है और इस द्वीप समूह पर पादप व जंतु के बहुत से प्रकार मिलते हैं, यानी कि यहाँ पर क्या है, काफ़ी सारी जैव विविधताएं हैं। पीतली द्वीप जहाँ मनुष्य का निवास नहीं है, यहाँ पर क्या है, ओनली पक्षी अभ्यारण्य है, यानी कि यहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा पक्षी मिलते हैं। इसके बाद है बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण की द्वीप श्रृंखला है, उसे क्या कहते हैं, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह। यह जो द्वीप आकार में क्या है, बड़े होते हैं और बिखरे हुए होते हैं। और ये जो द्वीप है इन्हें दो भागों में बांटा गया है, उत्तर में इसे कहते हैं अंडमान और जो दक्षिण में है उसे कहते हैं निकोबार द्वीप समूह। यह माना जाता है कि ये जो द्वीप समूह है वो निमज्जित पर्वत जो श्रेणियां के शिखर हैं और यह द्वीप समूह देश की सुरक्षा के लिए क्या है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भी होते हैं। और इन द्वीप समूह में पाए जाने वाले पादप व जंतु है जो उनमें भी काफ़ी सारी क्या है, विविधताएं देखने को मिलती है। इवन यहाँ की जो जलवायु है वो कैसी है, विषुवतीय है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्या है, घने जंगलों से ये जो क्षेत्र बना हुआ है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है कि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो अंडमान व द्वीप समूह में है उसका क्या नाम है, बैरन द्वीप समूह। तो ये जो बात है वो आपको ध्यान देनी है, ये बार ये जो क्वेश्चन है वो काफ़ी बार पूछा जाता है। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये जो क्षेत्र है वो प्राकृतिक संसाधनों से क्या है, समृद्ध, यानी कि जो देश है वो प्राकृतिक संसाधन से समृद्ध है। उत्तरी पर्वत जल और वनों के प्रमुख स्रोत हैं और जो उत्तरी भारत का विशाल मैदान है जहाँ पर सिंधु, ब्रह्मपुत्र, गंगा नदी है वो क्या है, अन्न का भंडार है, यानी कि यहाँ पर उपजाऊ मिट्टी मिलती है जिसके कारण यहाँ पर क्या है, कृषि होती है। इन सभ्यताओं के विकास का आधार मिला है। और जो पठारी क्षेत्र है यानी कि जो प्रायद्वीप का भाग है वो वहाँ पर क्या है, वहाँ पर मेनली खनिज मिलते हैं जिसके कारण देश में जो औद्योगिकरण है उसको काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा मिलता है। और जो तट के क्षेत्र हैं उसका भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है वो भी भारत के लिए, क्यों? क्योंकि वहाँ पर क्या है, मत्स्य तथा पोत संबंधी क्रियाकलाप हो जाते हैं, यानी कि अगर हमें आयात निर्यात करवाना है जल के जल परिवहन के अकॉर्डिंग तो उसके लिए तटीय क्षेत्र इंपॉर्टेंट है। एंड इसके साथ ही यहाँ पर क्या है, मत्स्य उद्योग यानी कि मछलियों का जो उद्योग है वो भी क्या है, अच्छा जाता है तटीय क्षेत्र में।